Hello guys, welcome to channel Masters of Botany again. मैं हूं आपका दोस्त विनय कुमार सिंह। ECOLOGY का लेक्चर चल रहा था, वहाँ पे हमने तीन आपको जो हमारे एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं वो बता चुके हैं। चौथा फैक्टर पे हम आ जाते हैं जो है हमारा Biotic Factors. अभी तक के जो हमने फैक्टर्स देखे थे वो कौन से थे? एबायोटिक फैक्टर्स थे। तो Biotic Factors पे हम चलते हैं। इसमें आप पढ़ेंगे इकोलॉजिकल इंटरडिपेंडेंस, तो आपको पता ही होगा, मेंबर्स ऑफ बायोटिक कम्युनिटी। जब कम्युनिटी में बहुत सारे मेंबर रहते हैं बहुत सारी स्पीसीज़ के, तो वो किसी न किसी तरीके से एक दूसरे से एसोसिएटेड रहते हैं, फूड के लिए, स्पेस के लिए, रिप्रोडक्शन के लिए या प्रोडक्शन के लिए। These interactions are important for survival of different species and the community. और ये इंटरेक्शन वहाँ पे बोल रहा है इंपॉर्टेंट है, ठीक। अब जो इंटरेक्शंस हैं, इंटरेक्शंस के बारे में पढ़ना, ये मैंने आपसे बोला था बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। हर एग्ज़ाम में जो भी आप देंगे वहाँ पे ये तो बेसिक है, आपसे वहाँ पे पूछा जाता है। तो इंटरेक्शन दो टाइप के होते हैं, ठीक है, पॉजिटिव या जिन्हें हम बेनिफिशियल इंटरेक्शन करते हैं, जहाँ पे वन और both interacting species are benefited but neither is harm. इसमें हार्म किसी को नहीं होगा, बट जहाँ तक बात है हमारा फ़ायदा पहुँचने को, तो वो या तो एक स्पीसीज को हो सकता है, जो इंटरेक्ट कर रहे हैं दो स्पीसीज उनमें से केवल एक को फ़ायदा हो सकता है, या तो जो दोनों स्पीसीज आपका इंटरेक्ट कर रही हैं दोनों को फ़ायदा हो सकता है, लेकिन हार्म किसी को नहीं होगा। वही अगर नेगेटिव इंटरेक्शन की बात करें, यहाँ पे एक या जो दोनों हैं दोनों को हार्म पहुँचने वाला है, यहाँ पे बेनिफिट किसी को नहीं होगा, या तो एक को या तो दोनों स्पीसीज को हार्म होने वाला है। तो हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं जो बेनिफिशियल इंटरेक्शंस है उसके बारे में, ठीक। पॉजिटिव ये जो बेनिफिशियल इंटरेक्शंस है आप इसको मेनली तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं, Mutualism, Commensalism and Protocooperation. ध्यान दीजिए, mutualism is not a synonym of symbiosis. Okay, mutualism symbiosis का पार्ट है। ये जो सारे इंटरेक्शन आप पढ़ते हैं, सिम्बायोसिस अलग चीज़ है। सिम्बायोसिस का मतलब केवल साथ, मतलब ये जो पूरा टर्म है आपका, जो ये इंटरेक्शन आता है जहाँ पे दो स्पीसीज साथ में रहते हैं उसको सिम्बायोसिस बोला जाता है। अब वो निगेटिव है पॉजिटिव है इससे मतलब नहीं है। तो Mutualism को आपको कभी भी सिम्बायोसिस के समान अर्थी नहीं समझना है। दोनों दो, दोनों क्या है, अलग अलग चीज़ें हैं। सिम्बायोसिस का मतलब साथ में रहना होता है। अब पॉजिटिव है कि निगेटिव है वो अलग मैटर है, ठीक। तो Mutualism को आप कभी मत बोलिएगा। तो लेकिन हम आते हैं Mutualism पे, जो एक्चुअली यहाँ पे मैंने आपको बोला कि तीन टाइप का होता है पॉजिटिव इंटरेक्शन, Mutualism, Commensalism और एंड प्रोटो Protocooperation. Mutualism क्या होता है? Mutualism में आप ये समझिए, मैंने बेनिफिट तो यहाँ पे प्लस प्लस दिया है ना ब्रैकेट्स में, प्लस प्लस का मतलब होता है कि जो दो इंटरेक्टिंग स्पीशीज है इस इंटरेक्शन में दोनों को फ़ायदा होगा, ठीक। और यहाँ पे जब दो डिफरेंट स्पीसीज के जो मेंबर होते हैं वो इंटरेक्ट करते हैं, और ये जो इंटरेक्शन होता है ये कम्प्लीटली डिपेंडेंट होता है, ठीक, दोनों के सर्वाइवर के लिए, दोनों के ग्रोथ के लिए वहाँ पे जो फिजिकल कांटेक्ट है वो नेसेसरी है और ऑब्लिगेटरी टाइप का होता है। मतलब ऐसा नहीं है कि यहाँ पे आ, दोनों ने एक दूसरे को फ़ायदा पहुँचाया उसके बाद दोनों अलग हो गए, वो इंडिपेंडेंटली रहने लगे, ऐसा नहीं है। Mutualism का मतलब है हमेशा साथ साथ रहना, और ये ऑब्लिगेटरी रिलेशनशिप है। दोनों यहाँ पे जो इंटरेक्टिंग स्पीसीज है वो बेनिफिटेड होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आप देखेंगे Mutualism बिटवीन एनिमल, एनिमल के बारे में हम बात करें तो टर्माइट्स और जो फ्लैजिलेट्स हैं, फ्लैजिलेट कौन कौन से, टर्माइट तो आपको पता है, फ्लैजिलेट कौन कौन से, ट्राइकोनिम्फा और होलोमैस्टिगोट्स हैं। ये टर्माइट के साथ Mutualism शो करते हैं। टर्माइट की जो इंटेस्ट इंटेस्टाइन में रहने वाले ये फ्लैजिलेट्स हैं, ट्राइकोनिम्फा और होलोमैस्टिगोट्स, ये इनमें Mutualism Mutualism होता है। फ्लैजिलेट क्या करते हैं जो यहाँ पे है आपके, ये जो टर्माइट सेलुलोज खाता है, आपको पता है ना टर्माइट सेलुलोज डिग्रेड करता है, तो ये जो टर्माइट सेलुलोज खाता है तो ये खुद से नहीं पचा पाता, इसके इंटेस्टाइन में जो हिंड गट होता है वहाँ पे इसके फ्लैजिलेट्स होते हैं जो एक्चुअल में सेलुलोज का डाइजेशन करते हैं। और ये अब इससे क्या हुआ, जब उसने वहाँ पे ब्रेक डाउन किया तो ये अलाउ क्या कर रहा है कि टर्माइट जो होता है न्यूट्रिएंट वो अब्जॉर्ब कर सके वो सेलुलोज को खाकर भी, तो इससे टर्माइट को बेनिफिट मिल मिल रहा है। और फ्लैजिलेट क्या है, फ्लैजिलेट तो वहाँ पे रह रहे हैं, उनके लिए वो सेफ सेफ प्लेस है उनका गट, ठीक। बाहर रहेंगे तो अदर कंपटीशन आएगा, पर वो जो टर्माइट के गट में रह रहे हैं तो उनको वहाँ पे रहने का स्थान मिल रहा है और दोनों हमेशा साथ साथ में, तो ये Mutualism हुआ, ठीक। दूसरे पे आते हैं mutualism between plants and animals का एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे तो जू क्लोरेली और हाइड्रा के बीच में ये Mutualism पाया जाता है। जू क्लोरेला आपका सिंगल है, सिंगुलर है और प्यूरल टर्म है इसका जू क्लोरेली जब बोलेंगे तो, ओके। अब ये जू क्लोरेली होता क्या है एक्चुअली, स्मॉल ग्रीन एल्गा होता है, जैसे ऑफन प्राय क्या होता है ये क्लोरेला होता है, या कुछ कुछ फ्लैजिलेट प्रोटोजोअन होते हैं जैसे टेट्रासेल्मिस या कार्टेरिया, जो within the bodies of various fresh water protozoan या इनवर्टिब्रेट के बॉडी में रहता है। जू क्लोरेली जो होता है अपने होस्ट को ग्रीन कलर देता है, इससे हाइड्रा में ग्रीन कलर देता है कौन, Paramecium bursaria. As a symbiont, अब यहाँ पे कैसे बेनिफिट और ये आप समझेंगे, सिम्बायोंट जो है यहाँ पे जू क्लोरेली क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन और फास्फोरस यूज़ करता है, और ठीक है, हाइड्रा से जो उसका वेस्ट निकलता है और उसको क्या करता है, ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है और न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है अपने होस्ट को। दूसरा अगर आप देखेंगे जो Mutualism है प्लांट और एनिमल के बीच में, वो आप यक्का का प्लांट होता है एक, और उसका फ्लावर हो गया, और एक प्रोनुबा इंसेक्ट होता है, उस उन दोनों के बीच में, यक्का प्लांट और प्रोनुबा इंसेक्ट के बीच में Mutualism आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे जो पॉलिनेशन होता है यक्का प्लांट का, वो प्रोनुबा जो फीमेल यक्का मॉथ है वो करता है, और ये जो रिलेशनशिप है ये ऑब्लिगेटरी Mutualism का एग्जाम्पल है। बहुत सारे जो स्पीसीज हैं या यक्का प्लांट के वो पॉलिनेट किए जाते हैं। अब ये क्या करता है यहाँ पे आके, पहली बात तो पॉलिनेशन में मदद करता है प्लांट का, तो इसको बेनिफिट मिला। सेकंड, अब जो ये यक्का मॉथ है ये यक्का के फ्लावर में अपना अंडे देता है, तो उसके लिए वहाँ पे सेफ प्लेस हो गया, तो दोनों का फायदा। थर्ड पे आते हैं mutualism between plant and bacteria. तो सबसे अच्छा एग्जांपल है लेग्यूम प्लांट और राइजोबियम, जो आप नाइट्रोजन फिक्सेशन पढ़ते हैं, बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन, वो सबसे अच्छा एग्जांपल है आपका mutualism between plant and bacteria. Fourth पे आते हैं mutualism between algae and higher plant. अगर आप एल्गी और हायर प्लांट के बीच में Mutualism की बात करेंगे तो आपको पता है नॉस्टॉक और एनाबीना जो आपके साइनोबैक्टीरिया हैं, ये आपको एंथोसिरॉस में जो एक ब्रायोफाइट है उसमें आपको मिलेगा, एजोला भी में आपको मिलेगा नॉस्टॉक एनाबीना जो एक टेरिडोफाइट है, और जिम्नोस्पर्म जो क्लोराइड रूट होता है साइकस का, वहाँ पे भी आपको नॉस्टॉक एनाबीना मिलते हैं उसके क्लोराइड रूट में। तो ये सब Mutualism हो गया एल्गी और हायर प्लांट्स का। यहाँ पे आप पिक्चर देख सकते हैं, आ, ये जो पिक्चर है ये एंथोप्लूरा जेंथोग्रामिका है, ठीक है। ये जो इसका ग्रीन कलर है ये जूक्लोरी के लिए है, एक सी एनिमोन है। और ये देखिए ये जो है आपका यक्का प्लांट है और ये ही उसका मॉथ है जो यहाँ पे एग ले करता है। ओके, अब यहाँ पे अगर आप टर्माइट का देखेंगे तो ये टर्माइट हो गया। टर्माइट का जो पीछे का पोर्शन होता है हिंड गट में, यहीं पे आपका क्या होता है ट्राइकोनिम्फा या जो होलोमैस्टिगोट्स हैं वो रहते हैं, तो इनके बीच का रिलेशनशिप हो गया। राइजोबियम लेग्यूम प्लांट का आपको पता ही है, कोई भी लेग्यूमिनेसी फैमिली का प्लांट होगा वहाँ पे आप देखेंगे कि आपको नोड्यूल मिलेगा, कभी आप प्लांट उखाड़ेंगे और वो जो होते हैं बैक्टीरिया होते हैं। ये फोटोसिंथेटिक प्रोडक्ट प्रोवाइड कराते हैं उस बैक्टीरिया का, और बैक्टीरिया क्या प्रोवाइड कराता है, ये जो नाइट्रोजन होता है एयर में, डाई नाइट्रोजन, उसको फिक्स करके वो प्लांट को देता है। क्लोराइड रूट में अगर आप देखेंगे साइकस में जो क्लोराइड रूट होते हैं, कभी आप उसका ट्रियस काटेंगे तो उसके कॉर्टिकल रीजन में आपको ये एल्गल जोन मिलेगा, और ये क्या होते हैं, साइनोबैक्टीरिया होते हैं। ये भी एग्जाम्पल है आपका Mutualism का। अब बात करते हैं फिफ्थ का, mutualism between algae and fungi. सबसे अच्छा एग्जाम्पल है आपका लाइकेन। इसके एसोसिएशन को स्पेशली हेलो हेलोटिज्म बोला जाता है, जहाँ पे एक मास्टर की तरीके से बिहेव करता है एक slave. Okay, six, mutualism between fungi and higher plant. The most common example is mycorrhizal association which is commonly seen in Pinus roots. और फंगस क्या है आपका एग्जांपल? बोलिटस। सेवन्थ पे आते हैं fig tree and wasp species, जो आपके फाइकस के प्लांट होते हैं। uh, कौन से फैमिली? मोरेसी फैमिली का। वहाँ पे आप देखेंगे जो भी हो गया अंजीर वगैरह, uh, ये सारे प्लांट हैं आपके बनियान ट्रीज़ के। वहाँ पे आप देखेंगे फ्रूट्स में होल बना के कुछ इंसेक्ट आपको दिखेंगे। कभी आपने अगर खाया होगा फ्रूट तो, तो वो Mutualism है। फिग जो उसमें इंसेक्ट रहता है वो भी वहाँ पे जाके जो फ्लावर है उसमें एक डिपॉजिट करता है, ठीक है, और उसका पॉलिनेशन भी हो जाता है, एक भी दे देता है वो, तो ये भी एग्जाम्पल हो गया। लास्ट पे आते हैं यहाँ पे bee bees and orchid flower. कुछ कुछ ऑर्किड होते हैं, जैसे ऑफरिस एग्जाम्पल है, एक ऑर्किड है ऑफरिस, उसका जो आ, एक पेटल होता है वो आ, फीमेल बी की तरीके से लगता है, तो जो मेल बी होता है वो वहाँ पे आके कपुलेट करता है, उसको लगता है कि ये फीमेल बी है, ठीक है, पर वो एक्चुअली इसी ऑफरिस का पेटल ही होता है, तो इससे उसका क्या होता है, पॉलिनेशन होता है, ठीक, और वो उससे पॉलन लेके जाती है तो उसका पॉलिनेशन हो जाएगा। ये हो गया आपका। आप देखेंगे जो आ, वो होता है फंगस होता है, प्ला, प्लांट को water and mineral nutrients provide कराता है, और प्लांट क्या कराता है, फोटोसिंथेटिक प्रोडक्ट प्राप्त देता है उसको फंगस को, माइकोराइजल। और ये फिग ट्री का हो गया। अब देखोगे आप pollen laden female wasp enter in egg. अब पॉलन उस पर लगा रहता है इंसेक्ट पे, ये अनराइप जो फिग है उस पर अंदर जाता है, फिर वहाँ पे अंडे वंडे देने के चक्कर में इसको पॉलिनेट करता है और फिर अंडे देकर वो निकल जाता है। कुछ कुछ जो वहाँ पे ओवरीज हैं उसमें अंडे देता है, वहाँ से इसका नया प्रोजनी भी निकलता है और इसका पॉलिनेशन भी हो जाता है, ठीक है, तो फ्रूट भी बन जाता है, सीड्स भी बन जाता है इसका। नेक्स्ट ये आपका ऑफरिस जो मैंने बोला, ये जो पेटल आप देख रहे हैं बी के जैसा है, ये यहाँ पे आके जो आपका मेल वाला है आपका यहाँ पे कपलेट करता है और ये जो एंथर है इसका इस पर पॉलन ग्रेन लेके चला जाता है। बी की बात करेंगे अभी तो Mutualism हो गया, प्रोटोकॉर्परे को Cooperation भी एक एग्जाम्पल है, ये भी यहाँ पे दोनों को फायदा मिलता है। Association in which both organisms are benefited but can live separately. पर यहाँ पे कंडीशन क्या है, Mutualism में जो एसोसिएशन होता है वो ऑब्लिगेट होता है, मतलब दोनों जो इंटरेक्टिंग स्पीशीज हैं वो साथ साथ रहते हैं, पर Protocooperation में दोनों अलग अलग रहते हैं। इट इज़ अ फैकल्टेटिव और ऑप्शनल और occasional association also called as non obligatory relationship. सबसे पहला एग्जांपल आपका हर्मिट क्रैब और सी एनिमन है। सेकंड टिक बर्ड, ठीक है, टिक बर्ड्स आप देखेंगे राइनोसोर्स पे लगे हुए होते हैं, तो वो उसको फूड प्रोवाइड कराता है। राइनोसोर्स पे जो भी टिक विक लगे होते हैं और जो बर्ड रहता है उसको खाना भी मिल जाता है। हर्मिट क्रैब है ऐसे, हर्मिट क्रैब अपना उसके ऊपर सी एनिमन जो होता है ग्रो कर जाते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है, सी एनिमन इसका, हर्मिट क्रैब के ऊपर सी एनिमन ट्रैवल करता है दूर दूर तक। और थर्ड में क्रोकोडाइल और बर्ड का ये भी वही कॉन्सेप्ट है, बर्ड वहाँ पे अब जो भी होगा, ठीक है, इंसेक्ट वगैरह खाता वाता होगा। स्कैवेंजिंग है, स्कैवेंजिंग भी यहाँ पे Protocooperation का एग्जाम्पल है, पर ये बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है कैसे। Association in which one partner called scavenger और saprobiont eats the dead bodies of other animals which have naturally killed by other animal. यहाँ पे कोई एक एनिमल को जिसने किसी और एनिमल में किल किया है उसको स्कैवेंजर आके खाता है, तो ये भी एक Protocooperation है, ठीक। जैकाल, वल्चर, आंट और क्रो, ये इसके एग्जाम्पल हैं स्कैवेंजर के। ये आपका हर्मिट क्रैब हो गया। ये देखिए डेंड्रेनस पेडंकुलेटस है ये हर्मिट क्रैब आपका, ये जो देख रहे हैं इसकी आंखें हैं यहाँ पे। ये सिम्बायोंट एनिमोन है इसका, कौन सा, ये जो आप एनिमोन देख रहे हैं दूसरा ऑर्गेनिज्म है, कैलिएक्टिस स्पीसीज है, अटैच टू इस सेल। एनिमोन जो होता है ये ऊपर वाला, ये प्रोवाइड क्या कराता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है विद their stinging sales. यहाँ पे स्टिंगिंग सेल्स होती हैं तो इसके नज़दीक कोई नहीं आता है। और ये इससे बेनिफिट क्या होता है कि क्रैब घूमता रहता है और ये मोबाइल रहता है, ठीक है, तो यही इससे वो है फ़ायदा, ठीक इसको। और ये हो गया आपका जो मैंने आपको बोला, ये आपका राइनोसेरस, टू हॉर्न राइनोसेरस है ये, और आपका ये बर्ड हो गया रेड बिल, क्या नाम था इसका, ठीक। और ये क्रोकोडाइल, और ये प्लोवर हो गया, प्लोवर बर्ड है, ये क्रोकोडाइल हो गया। ये दोनों इसका जो भी है, इसको खाता नहीं है, नहीं तो आप समझिए मुंह खोला है तो इसको खा लेगा, ठीक है। <laughs> तो ये यहाँ पे जो टिक्स विक्स जैसे उसके साथ हमने राइनोसेरस के साथ देखा, वैसे इसके साथ भी एसोसिएशन है। थर्ड पे आते हैं Commensalism, जहाँ पे देखिए जहाँ पे Mutualism और Protocooperation में दोनों को फ़ायदा हो रहा था, पर Commensalism में एक को फ़ायदा होता है, एक को ना तो फ़ायदा होता है ना तो नुकसान होता है, मतलब न्यूट्रल एसोसिएशन, मतलब न्यूट्रल एक होता है, ठीक, पर एक को फ़ायदा हो रहा है यहाँ पे, ठीक, पर यहाँ पे ये भी पॉजिटिव इंटरेक्शन है, नुकसान नहीं हो रहा तो पॉजिटिव में ही आएगा, ठीक है। Association between members of two species in which one is benefited while other is almost unaffected. जैसे लाइनाज हैं, लाइनाज क्या होते हैं, वुडी क्लाइंबर्स को हम लाइनाज बोलते हैं। Their roots are present in the soil but their stem uses other plant और ऑब्जेक्ट। जैसे आपने लौकी, कद्दू वगैरह इन सब के प्लांट देखे होंगे, तो ये दूसरों को नुकसान ज़्यादा नहीं पहुंचाते हैं, वो कोई फिजिकल सपोर्ट पे चढ़ जाते हैं और पकड़ के ऊपर, ठीक। They are found in dense forest, और बहुत सारे लाइनर्स हैं, बहुत सारे लाइनर्स हैं। तो यहाँ पे न्यूट्रिशन रिलेशनशिप नहीं होता। जैसे कस्कुटा वस्कुटा रहते हैं तो वो तो टोटल पैरासाइट हुए, तो उनका न्यूट्रिशन रिलेशनशिप है, लेकिन इनका नहीं रहता, ये अपना काम खुद ही करते हैं, बस थोड़ा सा सहारा लेते हैं। Lianas are the specially of the tropical rain forest में पाए जाते हैं, जैसे बाहनिया टीनोस्पोरा, ठीक।
सेकंड एपिफाइट हो गए। एपिफाइट भी एक एग्जांपल है Commensalism का। ये एपिफाइट स्मॉल प्लांट्स होते हैं जो आप ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में ही मोस्टली देखेंगे कि ये दूसरे प्लांट के ऊपर ये होते हैं, जैसे बहुत सारे ऑर्किड्स हो गए, हैंगिंग मॉसेस हो गए। थर्ड एपिजोन्स, एपिजोन्स का मतलब जैसे एपिफाइट्स वैसे एपिजोन्स। अब यहाँ पे एनिमल्स आएंगे, those animals which depend on plants और अदर एनिमल्स, जैसे सकर फिश हो गई, लेकिन इस शार्क के बीच उसका रिलेशन, और पायलट फिश हो गई, फिर फिर उसका शार्क के साथ रिलेशनशिप, ई कोलाई बैक्टीरिया और हमारा इंटेस्टाइन, क्लोन फिश हो गया उसका वेल के साथ है, बैरेंकल हो गया उसका भी वेल के साथ एसोसिएशन है, कैटल एरगेट बर्ड्स होते हैं उनका भी कैटल के साथ एसोसिएशन हो गया। तो ये सारे Commensalism में आपके आते हैं। ये देखिए आपका, ये देख रहे हैं ना आप, ये लाइना है आपका फिजिकल सपोर्ट पे वो होगा। ये क्या है आपका एपीफाइट है ये, ठीक, दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो कर रहा है। ये क्या है आपका, जैसे कुत्ते के अंदर जो, कुत्ते के ऊपर जो उसके हेयर में कुत्ता खुजलाता रहता है, तो एपीजोइक हो गए, ठीक। एक को फ़ायदा होता है, एक को नुकसान ना के बराबर होता है। जैसे ठीक है, जैसे हमें मच्छर वच्छर काटते रहते हैं तो कुछ टिक्स रहते हैं, वो अपने शेल्टर के लिए वहाँ पे रहते हैं। तो ये था आपका पूरा क्या हो गया यहाँ पे, आ, जो पॉजिटिव रिलेशनशिप है वो मैंने आपको सारा बता दिया यहाँ पे, ठीक है। पॉजिटिव Biotic Factors में मैंने आपको पॉजिटिव यहाँ पे पढ़ा दिया। नेक्स्ट वीडियो आपको नेगेटिव इंटरेक्शन में आपको बताऊंगा। होप कि ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के साथ ढेर सारे इन्फॉर्मेशन के साथ मैं आपको मिलता हूँ उस वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thank you so much for watching this video.